ओम वंदे गौ मातरम मित्रों, ब्रह्मलीन संत श्री डोंगरेजीमहाराज द्वारा रचित ग्रंथ श्रीमद्भागवतरहस्य का हम पठन कर रहे हैं। मित्रों, हम द्वितीय स्कंद में प्रवेश कर चुके हैं। हमने पंच शुद्धियों के बारे में पिछले अंक में जाना और किस प्रकार सुखदेव जी ब्रह्म दीक्षा देते हैं, स्पर्श दीक्षा के द्वारा ब्रह्म दीक्षा देते हैं परीक्षित जी को। आज हम आगे बढ़ते हैं तो पहले मंगलाचरण कर लें। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय। जय श्री कृष्ण। मित्रों, आप जिस किसी देवी देवता की उपासना करते हैं, जिनका ध्यान धरते हैं, जिनसे अपनी इच्छाएं पूरी करने की चेष्टा करते हैं, उनका नाम एक बार कमेंट बॉक्स में कम से कम अवश्य लिखिए, क्योंकि आप जो नाम लिखेंगे उसको हम पढ़ते भी हैं और हम हमारे साथ और भी दर्शक पढ़ते हैं, तो उतनी बार आपके द्वारा वो नाम लिया जाता है, ऐसा माना जाता है। चलिए आज हम आगे बढ़ते हैं आज की कथा के रूप में। तो आज का जो विषय है, जिसकी मृत्यु समीप हो वह क्या करे, ये परीक्षित जी प्रश्न करते हैं। आगे बढ़ते हैं। ज्ञानी का हृदय कृष्ण प्रेम में ना पिघले तो वह ज्ञान किस काम का। परीक्षित राजा सुखदेव जी से पूछते हैं कि जिसकी मृत्यु समीप हो उसका कर्तव्य क्या है, उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, मनुष्य मात्र का कर्तव्य क्या है। सुखदेव जी ने कहा, राजन तूने अच्छा प्रश्न किया है। सुन, अंतकाल में वात, पित्त और कफ से त्रिदोष होता है। मृत्यु की वेदना भयंकर होती है। जन्म मरण के दुखों का विचार करेंगे तो पाप नहीं होगा। सो मृत्यु से डरते रहो, उसको स्मरण रखो, सोचो कि मैंने मृत्यु के स्वागत की तैयारी नहीं की है। ऐसा चिंतन करने से वैराग्य आता है। जन्म मृत्यु जरा व्याधि दुख दोष अनुदर्शनम। जन्म मृत्यु जरा व्याधि के दुखों का बार बार विचार करो तो वैराग्य उत्पन्न होगा और पाप छूटने छूटेंगे, वरना पाप के संस्कार जल्दी नहीं छूटते। सोचे समझे बिना विवेक वैराग्य उत्पन्न नहीं होता। काल को सिर पर रखा रखकर हमेशा ईश्वर का चिंतन करो। काल को याद रखोगे तो पाप वृत्ति का उदय नहीं होगा। भजन के लिए अनुकूल समय की प्रतीक्षा ना करो। कोई भी क्षण भजन के लिए अनुकूल है। कोई भी कष्ट रहने ना कोई भी कष्ट ना रहने पर मैं ईश्वर का भजन करूंगा, ऐसा मानना अज्ञान है। कई बार लोग कहते हैं अरे अभी ऐसा नहीं है वैसा नहीं, हम तब भगवान का नाम लेंगे उसके बाद लेंगे। लेकिन आप एक बात ध्यान रखिए, एक बात ध्यान दीजिए कि माता कुंती ने अपने लिए ईश्वर श्री कृष्ण से वरदान स्वरूप में क्या मांगा था कि हमें कोई ना कोई कष्ट मिलता रहे, क्योंकि कष्ट में ही आपकी याद आती है। तो कष्ट है तो ईश्वर अधिक याद आते हैं, तो उस समय विशेष ईश्वर को याद करना चाहिए, अनुकूलता नहीं देखनी चाहिए। अब इसके लिए एक उदाहरण दिया गया है। एक मनुष्य स्नान के लिए समुद्र के किनारे पर गया, किंतु स्नान करने के स्थान पर वो वहां पर बैठ गया। लोगों ने उससे पूछा कि क्यों इस तरह बैठा हुआ, स्नान कब करेगा? तब उसने कहा कि समुद्र में एक के बाद एक तरंगें उठ रही हैं, लहरों के बंद होने पर मैं स्नान करूंगा। क्या समुद्र की लहरें कभी रुकती हैं? लहरें कब रुकेंगी और कब वह स्नान करेगा?
संसार भी एक समुद्र है, उसमें असुविधा रूपी तरंगें आती ही रहेंगी। इसलिए यदि कोई कहे कि अनुकूलता होने पर भगवान का भजन करूंगा तो अनुकूलता होने पर भगवान का भजन करूंगा तो वैसे ही सर्वांगी अनुकूलता तो कभी आने वाली ही नहीं है। जिस तरह का मनुष्य स्नान जिस तरह वह मनुष्य स्नान नहीं कर सका, उसी तरह ऐसे मनुष्य ईश्वर का भजन किए बिना रह जाते हैं। जीवन में चाहे कितनी भी कठिनाइयाँ आएँ, किंतु इस लक्ष्य को ना भूलना चाहिए कि मुझे परमात्मा से मिलना है, प्रभु से मुझे एक होना है। लोभी जिस तरह पैसों का लक्ष्य रखता है, उसी तरह महापुरुष परमेश्वर का लक्ष्य रखते हैं। भगवान ने भी गीता में कहा है कि अंतकाल में जो मेरा स्मरण करता हुआ देह त्याग करता है वह मुझे प्राप्त करता है। अंतकाल का अर्थ जीवन का नहीं, परंतु प्रत्येक क्षण का अंतकाल है। मित्रों, जो क्षण बीत जाता है वो दोबारा लौटकर नहीं आता है, तो उस क्षण का वो अंतकाल कहा जाता है। इसलिए कहने का तात्पर्य यहाँ पर ऐसा है, जो प्रत्येक क्षण ईश्वर का चिंतन, ध्यान, स्मरण करना चाहिए। प्रत्येक क्षण को सुधारोगे तो मृत्यु भी सुधरेगी। प्रत्येक क्षण को सुधारने का अर्थ है हर क्षण ठाकुर जी को अपनी दृष्टि के सामने रखना। ये वही उदाहरण बार बार आता है कि जिस प्रकार माता अपने नन्हे शिशु को अपने ध्यान में रखते हुए, अपनी दृष्टि के सामने रखते हुए घर के सारे काम, जो भी काम उसको करने करती है, वैसे ही हमें भी ईश्वर का भजन संसार के काम करते करते करना चाहिए। लोग मानते हैं कि सारा जीवन काम धंधा करेंगे, उल्टा सीधा करेंगे, धन कमाएंगे और अंतकाल में भगवान का नाम लेकर संसार पार कर लेंगे। यह अनुचित विचार है। इसलिए तो स्पष्ट लिखा है कि सदा तद्भाव भावितः, हमेशा जिस भाव में चिंतन करोगे उसी भाव का अंतकाल में स्मरण होगा। भगवान ने भी आज्ञा दी है कि तस्मात् सर्वेषु माम अनुसरः, इसलिए सारा समय तो निरंतर मेरा स्मरण कर। यह तो सर्वविदित है कि जिस बात का सर्वदा चिंतन किया गया है, मृत्यु के समय भी उसी का स्मरण होगा। एक सुनार का दृष्टांत है, यानी कि उसका उदाहरण दिया जा रहा है। एक सुनार बीमारी के कारण शैया में पड़ा हुआ था। कई महीनों से वह बाजार नहीं जा सका था, सो उसे सोने का बाजार भाव का कोई ज्ञान ही नहीं था। उसे बार बार उसके बारे में विचार आता था। अंतकाल आया, बुखार बढ़ता जा रहा था। डॉक्टर आया, बुखार नाप कर कह रहा है कि 105 डिग्री। सुनार ने कहा कि किसी ने सोने, सुनार को ने समझा कि किसी ने सोने का भाव बताया है। वह अपने पुत्रों से कहने लगा कि बेच दे, बेच दे, हमने 80 के भाव से लिया था, अब 105 हुआ है तो बेच दे। ऐसा बोलते बोलते ही वह मर गया। सुनार ने सारा जीवन सोना खरीदने बेचने में, सोने के विचार करने में ही गुजारा था, सो अंतकाल में उसे सोने का ही विचार आता रहा। तो ये स्थिति बन जाती है।
धन संपत्ति की ही चिंता करने वालों को, रुपया पैसा कमाने वालों को अंतकाल में उसी का विचार आता है। धन कमाना कोई पाप नहीं है, किंतु उसे कमाते कमाते भगवान को भुला देना पाप है। कहा ना, कई बार उदाहरण दिया कि माँ जैसे बालक में होती है, बालक को मन में रख के काम करती है, वैसे ही हमें ईश्वर को ध्यान में रख के काम करेंगे तो फिर ये स्थिति नहीं बनती है जो इस व्यापारी की बनी। आगे बढ़ते हैं। सुखदेव जी ने कहा कि राजन, मनुष्य का की आयु इस तरह समाप्त हो जाती है, मनुष्य की आयु इसी तरह समाप्त हो जाती है, निद्रा और विलास में रातें व्यतीत हो जाती हैं और धन संपत्ति के के प्रयत्न में तथा कुटुंब के परिपालन में दिन बीत जाते हैं। मनुष्य का अधिकार स्वयं अधिकतर समय निद्रा और अर्थोपार्जन में चला जाता है। मनुष्य के जीवन का अधिकतर समय निद्रा और अर्थोपार्जन में कर चला जाता है। आप देखिए, मनुष्य आठ घंटे सोता है, आठ घंटे काम करता है, उसके बाद जाने आने का समय, और आजकल तो आठ की जगह कहीं कहीं दस बारह घंटे की भी लोग जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, तो कितना समय उसका इसी में चला गया। उसके बाद फिर उनसे जब तक क्या होगा वो समझने वाली बात है। बहुत सा बहुत का समय पढ़ने में बीत जाता है, बहुत पढ़ना भी अच्छी बात नहीं है। अति वांचन से शब्द का ज्ञान तो बढ़ता है, किंतु साथ साथ अभिमान भी बढ़ता है कि मैंने इतनी सारी पुस्तकें पढ़ रखी, मुझे इतना ज्ञान है, पर वो ज्ञान नहीं, वो केवल जानकारी हो जाती है, क्योंकि अनुभव में नहीं उतार तो केवल जानकारी रह जाती है। <coughs> राजन, जो समय चल रहा है उसके लिए अब सोच मत करो, उसका विचार मत करो, भूतकाल की बातें ही सोचते रहोगे, रहने से कोई लाभ नहीं है। तुम अपने वर्तमान को सुधारो। सात दिनों का जो समय मिला है उसी का सदुपयोग कर लो। मनुष्य इंद्रियों के सुख में ऐसा फंसा हुआ है कि उसे अपने लक्ष्य का ध्यान ही नहीं रहता। शरीर, स्त्री, पुरुष, संतान आदि सब कुछ असत्य है, फिर भी उस मोह, सबके मोह में ऐसा पागल बना दिया है कि उसे समय और लक्ष्य का भान ही नहीं रह गया है। मतलब इन सब चीज़ों ने उसे पागल बना दिया, उसे भान नहीं रह गया। तुम्हें क्या करना है, कहाँ जाना है, क्या बनना है, उसका विचार आज ही कर लो। इच्छा शुद्धि के बिना कर्म शुद्धि नहीं होती। आप किसी को पूछो कि क्या बनना है तो भाई वो कोई कैरियर बनाने की बात करते हैं। अच्छा मनुष्य बन जाए ऐसी कोई आजकल बात सोचता ही नहीं है। क्योंकि मैं कई बच्चों को पूछती हूँ आप क्या बनना चाहते हो, तो कोई बोलेगा डॉक्टर बनना है, वकील बनना है, टीचर बनना है, ये बनना है, वो बनना है। पर मैंने कहा वो तो आप प्रोफेशन चुनना चाहते हो, आप क्या बनना चाहते हो? तो किसी के मस्तिष्क में नहीं आता कि अच्छा मनुष्य कम से कम बन जाए, वो किसी के मन में नहीं आता। इसलिए बात मैं यहाँ ऐसे कह रही हूँ, तुम निश्चय कर लो कि मुझे भगवान से मिलना है, मुझे प्रभु के धाम जाना है, मुझे पुनर्जन्म नहीं लेना है। जगत में विकार और वासना के बढ़ जाने के कारण त्याग और संयम कम हो गया है। काल मनुष्य को धक्का दे और उस उन्हें रो रो के घर छोड़ना पड़े, उससे अच्छा है कि वे विवेकपूर्वक स्वयं घर छोड़ दें। हे राजन, मानव जीवन की अंतिम परीक्षा मृत्यु है।
मनुष्य की प्रत्येक क्षण मृत्यु होती होती रहती है। जो प्रत्येक क्षण को सुधारता है उसकी मृत्यु सुधरती है और जिसकी मृत्यु सुधर गई उसका जीवन भी उजागर हो जाता है। प्रभु का स्मरण प्रत्येक क्षण के अंतकाल में करना चाहिए। क्षण से अंतकाले मात्र, जीवन के अंतकाल में ऐसा नहीं कहा गया है। क्षण क्षण में जो सुधारता है, क्षण क्षण को जो सुधारता उसी का जीवन सुधरता है। यह शरीर प्रतिक्षण बदलता रहता है, अर्थात प्रतिक्षण शरीर का नाश होता रहता है। अंतकाल में अर्थात प्रत्येक पल के अंतकाल में मनुष्य की मृत्यु होती है। जो प्रभु का स्मरण प्रतिक्षण करो, शंकराचार्य जी ने शंकर, शंकर भाष्य में ये कहा है। अंतकाल में फिर से पढ़ती हूँ क्योंकि यहाँ एक जगह थोड़ी भूल हुई है। अंतकाल में अर्थात प्रत्येक पल के अंत में मनुष्य की मृत्यु होती है। सो यहाँ मैंने जो पढ़ लिया था उसकी जगह है सो प्रभु का स्मरण प्रतिक्षण करो, शंकराचार्य जी ने शंकर भाष्य में यही कहा है। अन्यथा जिसका जीवन निद्रा, धनोपार्जन और कुटुंब के परिपालन में ही बीत गया हो, उसे अंतकाल में वह सब कुछ याद रहता है। सारा जीवन जिसमें बीता हो वह अंतकाल में याद आता है। अब इसको एक दृष्टांत से समझाते हैं। एक बूढ़ा बीमार हो गया, उसका सारा जीवन द्रव्य आदि के पीछे ही बीत गया। अंतकाल निकट आया, उसके पुत्रादि कहते हैं कि पिताजी अब आप श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी हे नाथ नारायण वासुदेवाय का जाप कीजिए, किंतु उस बूढ़े ने से ये शब्द निकलते ही नहीं हैं। जीवन में किसी कभी भगवान का नाम लिया हो तब तो नाम याद आए ना। हाँ, वह बूढ़ा मन से द्रव्य को ही चिंतन करता रहा। उसकी दृष्टि आंगन में गई, उसने देखा कि बछड़ा झाड़ू चबा रहा है। इतना छोटा सा नुकसान भी वह बूढ़ा सह नहीं सकता था। उसका दिल कर जलता है कि मैंने कैसे धन कमाया है, ये वह लोग क्या जाने। उसे उससे लगा कि रुपए पैसों की तथा अन्य वस्तुओं की इन लोगों को कोई अहमियत ही नहीं है, मेरे जाने के बाद ये लोग घर को लुटा देंगे। वह बूढ़ा कुछ स्पष्ट बोला बोल तो सकता नहीं था। वह बूढ़ा कुछ स्पष्ट बोल तो सकता नहीं था, इसलिए कुछ बड़बड़ाने लगा। उसके एक बेटे ने सोचा कि पिताजी भगवान का नाम लेना चाहते हैं, किंतु कुछ बोल नहीं सकते। दूसरे बेटे ने सोचा कि पिताजी कहीं भगवान का नाम नहीं, कभी भगवान का नाम नहीं लेते, सो कुछ मिल्कियत के बारे में कहना चाहते हैं। मतलब उसको लगा कि कुछ धन के बारे में बताना चाह रहे हैं, कुछ धन छुपा कर रखा होगा उसके बारे में कुछ कहना है उन्हें। पुत्रों ने डॉक्टर को बुलाया, उस उससे विनती की कि कुछ ऐसा करो कि पिताजी दो चार शब्द बोल सकें। डॉक्टर ने इंजेक्शन देने के लिए हज़ार रुपये की फीस मांगी। पुत्रों ने सोचा कि कहीं गाड़ कर रखा हुआ धन बताएंगे, अतः हज़ार रुपये खर्च कर डाले। पिताजी बात सुनने के को सभी, पिताजी की बात सुनने को सभी आतुर थे। दवाई ने अपना काम किया, कुछ शक्ति मिली तो वह बूढ़ा बोला, सब मेरी ओर क्या देख रहे हो, वहाँ देखो वह बछड़ा कब से झाड़ू खा रहा है। और इन इस तरह बछड़ा झाड़ू झाड़ू बछड़ा करते हुए बूढ़े ने देह त्याग दिया। अब देखें, ध्यान रखें कि कहीं आपका भी ऐसे ही स्थिति ना बने। यह बात हंसने की नहीं है, सावधान करने के लिए कही है। लक्ष्मी जी अकेली आती हैं तो रुलाती हैं, किंतु साथ में ठाकुर जी आवें तो सुखी करती हैं। क्योंकि जो लक्ष्मी जी अकेली आती हैं ना तो काले धन वाली आती है, क्योंकि उल्लू पे सवार होकर आती हैं। लक्ष्मी जी का वाहन उल्लू है, इसलिए वहाँ गड़बड़ होती है। अब जब वो दिन में आती हैं, यानी कि सफ़ेद धन से, इनकी मेहनत की कमाई से आती हैं, तो गरुड़ पर सवार होकर अपने स्वामी के साथ आती हैं, तो लंबा समय टिकती है। और वैसे भी आप कभी किसी स्त्री को अकेले बुलाओगे ना, उसका ध्यान उसके पति में रहेगा, वो लंबे समय आपके पास टिक नहीं पाएगी, रुक नहीं पाएगी, कितनी भी आप उसके प्रयास करो नहीं होगा। लेकिन हाँ, यदि पति के साथ बुलाएंगे तो अवश्य टिकेगी। इसलिए कभी भी लक्ष्मी जी की उपासना अकेले नहीं करनी चाहिए, लक्ष्मी नारायण जी की उपासना करनी चाहिए। लोग कहते हैं कि आने वाले काल की खबरें कैसे हो सकती, कैसी हो सकती हैं, किंतु वह तो पहले से ही सावधान करता है। आने वाले की काल की खबर कैसे हो सकती है? फिर से इसको पढ़ते हैं। लोग कहते हैं कि आने वाले काल की खबर कैसे हो सकती है, किंतु वह तो पहले से ही सावधान करने आता है। काल सभी को सावधान करता है, किंतु लोग मानते नहीं हैं। काल आगमन से पहले पत्र लिखता है, किंतु काल का पत्र पढ़ना कोई नहीं जानता। बाल श्वेत होने लगे तो जान जाएं कि मानो काल का नोटिस आया है। लेकिन आजकल तो क्या, बाल काले करके वापस हम जवान बनना चाहते हैं, और ऐसी स्थितियां लोग अपने लिए रखते हैं। दांत गिरने लगे तो मानो कि काल का नोटिस आ पहुंचा है, तो सावधान बनो। दांत गिर जाते हैं तो लोग नकली दांत लगा के दांत गिरने लग जाएं तो समझ लेना चाहिए कि अब दूध भात खा और प्रभु का भजन करने का समय आ गया है। लेकिन लोग नकली दांत बनवा कर इसलिए लगवाते हैं कि पापड़ और अचार खाने का मज़ा आएगा। ऐसा कहीं कहाँ तक चलेगा, खाने से शांति मिलती ही नहीं है, इसके विपरीत वासना और अधिक भड़कने लग जाती है। मृत्यु के समय कई बार कुछ लोगों को देखो कुछ खाने का मन बना रहता है, अरे मुझे ये खाना है, मरने से दो दिन पहले भी वो ना जाने क्या क्या मांगते हैं, तो वो इच्छाएं कभी पूर्ण नहीं होती हैं। ऐसा कहने का तात्पर्य है। मृत्यु की कई निशानियां बताई गई हैं। अरुंधति का तारा ना दिखाई दे तो मानिए कि एक वर्ष में मृत्यु होगी। स्वप्न में कीचड़ शरीर में धंसता हुआ दिखे तो मानो नौ माह में मृत्यु होगी। स्वप्न में कुम्हार के हाथ अर्थात गधे की सवारी स्वप्न में कुम्हार के हाथी अर्थात गधे की सवारी करने का दृश्य दिखाई दे तो मानो छः मास में मृत्यु होगी। कुम्हार का हाथी गधे को कहा गया क्योंकि कुम्हार हाथी पे बैठता नहीं है, पर हाँ उसका मिट्टी आदि ढोने के लिए गधा ही काम आता है, इसलिए ऐसा कहा गया कुम्हार का हाथी। कान में उंगली डालने के बाद अंत अंतर्ध्वनि न सुनाई दे तो समझो आठ दिनों में मृत्यु हो जाएगी। मृत्यु के लक्षण जानकर भयभीत मत होना। सावधान होने के लिए ये लक्षण बताए गए हैं। सावधान होने के लिए ही यह भागवत की कथा है। भागवत की कथा सुनकर परीक्षित कृतार्थ हुए। मरण को सुधारने के लिए भागवत शास्त्र है। जीवन को सु, जो सुधारता है उसी का मरण सुधरता है। राजन, मरण को सुधारना हो तो प्रत्येक क्षण को सुधारो। रोज विचार करो, मन को बार बार समझाओ कि ईश्वर के बिना मेरा कोई नहीं है। इस शरीर की को भी एक दिन मुझे छोड़ना पड़ेगा, अतः यह भी मेरा नहीं है। जब शरीर भी मेरा नहीं है तो मेरा कौन है? क्योंकि सब संबंध शरीर के कारण ही तो उत्पन्न हुए हैं। भावना करो कि ना तो मैं किसी का हूँ और ना ही कोई मेरा है। इस तरह ममता को हटाओ। संग्रह को से ममता बढ़ती है, इसलिए अपर अपरिग्रही बनो। तृप्ति भोग में नहीं, त्याग में है। ममता सिद्ध करने के लिए सबसे ममता रखो, व्यक्तिगत ममता दूर करो। प्रत्येक मनुष्य को चाहिए कि वह प्रतिक्षण सर्वात्मा सर्वशक्तिमान भगवान ईश्वर की लीलाओं को ही श्रवण, कीर्तन और मनन करे, इंद्रियों को के भोग को नहीं। प्रभु स्मरण से, प्रभु सेवा से ही शांति मिलती है। दुख का कारण देह ही है। दुख भोगने के लिए ही तो देह मिली है। पाप ही न किए होते तो यह देह और जन्म ही क्यों मिलता। रामदास स्वामी ने दासबोध में लिखा है, देह धारण करना ही पाप है। मनुष्य हर तरह से सुखी नहीं हो सकता। हे राजन, मानव शरीर को सुख के लिए उपभोग उपयोग उपभोग के लिए नहीं मिला है। हे राजन, मानव शरीर सुख के लिए, सुख के उपभोग के लिए नहीं मिला है। मानव मात्र को भजन करने के, भगवान को प्राप्त करने के लिए ही यह शरीर मिला है। इंद्रिय सुख सभी प्राणियों को एक सा ही मिलता है। शरीर संग से जो सुख स्त्री पुरुष को मिलता है, वही कुत्ते कुतिया को भी संग से मिलता है। अतः मनुष्य जीवन पाकर प्रभु स्मरण में लीन रहो। तुम जीवन को कुछ ऐसे सांचे में ढालो कि मृत्यु के क्षण भी भगवान की ही याद आए। जीव शिव बनने का प्रयत्न ही नहीं करता, अन्यथा वह शिव बनने के लिए ही जन्मा है। जीव का जन्म कहा ना, मनुष्य यदि गिरे तो पाताल भी छोटा है और उठे तो आसमान भी कम पड़ जाए। ये मनुष्य की स्थिति और शक्ति बताई गई है। इसलिए मनुष्य अपनी शक्तियों का कितना प्रयोग करता है। आपने सुना होगा पाँच सात प्रतिशत कोई अपने मस्तिष्क का प्रयोग कर ले तो वो जीनियस बन जाता है। अब आप सोचिए यदि हम और थोड़ा कर लें तो हम क्या बन सकते हैं, और जब हम ईश्वर भजन करते हैं तो हम वो स्थिति में पहुंच सकते हैं। तो आज का अंक यहीं हम समाप्त करते हैं। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय। जय श्री कृष्ण। धन्यवाद। वंदे मातरम।